बहुत ही budget friendly और बहुत ही easy DIY बहुत ही खुबशूरत सा लैम्प जो की दिवाली के दियों से बनते हैं दिवाली के मौके पे दिये हमें बहुत ही असानी से मिल जाते हैं और बहुत सारे दिये हम खरीद कर त्योभार के बाद ये तरीके का लैम्प भी बना सकते हैं आज की वीडियो का मेरे यही टॉपिक है हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ भावना और आप देख रहे हैं भावनास क्रेटिव स्पेस टिवाली पे खूब जमके दिये जलाए और आज इसी दिये से एक क्राफ्ट बनाते हैं सबसे पहले इन दियों को जो है राउंड शेप में हम रखते जाएंगे जितना भी बड़ा आपको वास बनाना है उतना बड़े में इस तरीके से एकी साइस के बना लिए एमसील की दोनों कॉइल्स को पहले हम एक पर लेंगे एमसील की मदद से हम इन दियों पर जो है दियों को चिपका दे जाएंगे दोनों साइट के दियों के पर यह हमसील रखा और एक दिया और रखके इसको उसके चिपका लिया इस तरीके से सारे दियों पर इस पूरे गोल चकर पर हम इस तरीके से अपने थिमसील लगा लगा के दिये चिपका लेते हैं और ये मिरे पस जितने भी दिये थे मैंने सबको एक साथ इस तरिके से एंसील की मदद से सेट कर लिये और अब हम इसको सुखने के लिए छोड़ देंगे और अब बारी आती है इस पे कलर करने की जिस कलर से भी आप अपने दियों को पेंट करना चाहते हैं उसे कर दे मैंने लिया है गोल्डन कलर दियों पे गोल्डन कलर जादा सुन्दर लगता है और इस तरीके से हम अपने इस पूरे क्राफ्ट को पेंट कर लेंगे सारे क्राफ्ट में धीरे-धीरे पेंट कर लेते हैं और अब बेस के लिए मैंने लिया है ये केक वाला बोर्ड आप कुछ भी ले सकते हैं जिसमें भी आप अपना बेस बनाना चाहें और इसको सीधा करके हमने ये रख लिया और अब इसके अंदर हम अपनी दिवाली की लड़िया लगा लेते हैं और हमारे इस दिये में हम अपना बीच में आप इसमें कैसी भी लाइट लगा सकते हैं मेरे पास फिल हाल कोई भी लाइट नहीं है तो मैं इसमें ये जो है दिवाली की जो हमने लड़िया लगाई थी इसी को लगा दे रही हूँ और मैंने ये इसमें लाइटे लगा दी और अब ये हमारा लैंप बन गया कमरे में अधेरा करके दिखाती हूँ आपको हमारा लैंप बन गया और अब बारी है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने की वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक करें शेयर करें और अगर आप कर चुके हैं तो दिल से थैंक्स आप चाहें तो इसके जो है दियों के अंदर लाइट है यहां पर भी हम लगा सकते हैं आजकल बहुत वराइटी की लाइट्स आती है मुझे ज़रा सेट करना नहीं आया तो मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया है मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में बाई